Welcome to Edneet. Body care व घर गृहस्थी से जुड़ी उपयोगी जानकारी के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। नीचे दिया गया रेड बटन दबाकर ये फ्री है। हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं फेमस हिमाचली डिश रेड़ू, जिसे कड़ू और खैरू भी कहा जाता है। इसके लिए हमें चाहिए 500 मिलीलीटर दही, जिसमें मैंने एक कप पानी डालकर अच्छे से फेंट लिया है। दो सूखी लाल मिर्च, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच साबुत धनिया, आधा चम्मच नमक, एक प्याज लंबा कटा हुआ व सरसों का तेल। एक पैन में थोड़ा सा सरसों का तेल गरम कर लेंगे। ये ध्यान रखें कि हमें सरसों के तेल को इतना गर्म नहीं करना है कि इसमें से धुआं उठना शुरू हो जाए। जब तेल में से धुआं उठना शुरू हो जाता है तो उसकी जितनी भी प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो ख़त्म हो जाती हैं। किसी भी ऑयल की प्रॉपर्टीज़ का पूरा फ़ायदा उठाने के लिए ज़रूरी है कि हम उसका इस्तेमाल सही ढंग से करें। डिफरेंट एडिबल ऑयल्स, उनकी प्रॉपर्टीज़ व उनके सही इस्तेमाल के तरीके पर मैंने एक वीडियो बनाया है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप उसे चेक कर सकते हैं। सरसों के तेल के गर्म होने पर उसमें बबल्स आने शुरू हो जाते हैं, शायद आप यहाँ पे देख पा रही हूँ। तो जैसे ही बबल्स आने शुरू हो जाते हैं, इसका मतलब है कि हमारा ऑयल तड़का लगाने के लिए रेडी है। ऑयल गर्म हो गया है, इसमें आधा चम्मच साबुत धनिया डाल लेंगे, दो सूखी लाल मिर्च डाल लेंगे, इनको हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। धनिया व मिर्च रोस्ट हो जाने पर हम इसमें प्याज डाल देंगे। वैसे तो आप किसी भी तरह से कटा हुआ प्याज यूज़ कर सकते हैं, पर लंबाई में कटा हुआ प्याज रेड़ू में ज़्यादा अच्छा लगता है। हमें प्याज को ज़्यादा भूनना नहीं है। यहाँ पर हमें प्याज का कलर चेंज नहीं करना है। हम प्याज को सिर्फ तब तक भूनेंगे जब तक कि ये थोड़ा सा सॉफ्ट ना हो जाए। प्याज को लो मीडियम फ्लेम पर भूनें। एक से डेढ़ मिनट में प्याज सॉफ्ट हो जाएगा। रेड़ू बनाना बहुत ही इजी है और ये बहुत क्विकली बन जाता है। इसे बनाने में हार्डली पाँच मिनट का समय लगता है और ये बहुत टेस्टी भी होता है। प्याज सॉफ्ट हो गए हैं, अब इसमें हल्दी डाल लेंगे। मैं यहाँ पर वन फिफ्थ स्पून हल्दी यूज़ कर रही हूँ। स्वादानुसार लाल मिर्च पाउडर डाल लें। इसको हम कुछ सेकंड रोस्ट करेंगे।
हल्दी और मिर्च रोस्ट हो गई है तो अब हम गैस बंद कर लेंगे। तड़के को हम थोड़ा ठंडा होने देंगे। कई बार गरम तड़के में दही डालने से वो फट जाता है। गैस बंद किए हुए आधा मिनट हो गया है। तड़का थोड़ा ठंडा हो गया है तो अब हम इसमें फेंटा हुआ दही डाल लेंगे। मैंने यहाँ पर 500 मिलीलीटर दही लिया है और उसमें एक कप पानी डालकर अच्छे से फेंट लिया था। अब हम गैस जला लेंगे और लो मीडियम फ्लेम पर इसे चलाते हुए पकाएंगे। आधा चम्मच नमक डाल लेंगे। दही को एक से दो मिनट के लिए चलाते हुए पकाएंगे। हमें यहाँ पर दही को उबालना नहीं है। रेड़ू बनाने के लिए आप दही की जगह लस्सी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, पर आप दही या लस्सी जो भी इस्तेमाल करें वो खट्टी नहीं होनी चाहिए। रेड़ू को रोटी और चावल दोनों के साथ खाया जाता है। दही को पकाते हुए मुझे डेढ़ मिनट हो गए हैं। अब हम गैस बंद कर लेंगे। पर अभी हम रेड़ू को एकदम से सर्व नहीं करेंगे, हम इसको ढककर पाँच मिनट का रेस्ट पीरियड देंगे। पाँच मिनट के बाद रेड़ू सर्व करने के लिए रेडी है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो please like, share and subscribe my channel. जल्द ही मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Till then bye.